हाँ जी तो बताईए आखिर प्रॉब्लम क्या है आप दोनों के बीच चलिए आपसे शुरू करते हैं वाई साथ आप बताईए क्या प्रॉब्लम है छीक आ रही है नहीं आई थी कई साल पहले जिसके लिए आज तक भूगत रहा हूँ ज़र खुल कर समझाईएगा जब पहली बार मैं अपने घरवालों के साथ इनको देखने पहुचा तब इनके घरवालों ने मुझे से पूछा कि लड़की के लिए हाँ है तबी मुझे पेड़ी सीख नी कल गई और बस क्या था इनके घरवालों ने मेरे मुझे लड़ू डाला और बैठा दिया मंड़म में जिसके लिए आज तक भूगत रहा हूँ मैड़म अब आप इनहीं से पूछिए तखलिफ तो इनहे है सैलरी मांग रही है सैलरी कहती है कि घर का काम करने के लिए सैलरी देना पड़ेगा अब आप ही बताइए मैड़म दी अपने घर का काम करने के लिए बड़ा कोई सैलरी मांता है